Hello childrens, back to the class. आज हम पढ़ने वाले E.V.S और आज हमारा टॉपिक होगा a need for air. Air मतलब हवा। हवा हमारे हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। Okay, now let us read this riddle. यहाँ पे बता गया है कि एक क्वेश्चन पूछा गया है, उसकी आंसर देना, देना है। There are something there, it is to be found up, down and all around. You can not touch it, you can not see it, but sure as sure you can name it. यह बता रहे हैं कि यहाँ पे कुछ है जो उ-, सब जगह पे होता है, हमारे सराउंडिंग, ऊपर नीचे, हम उसे टच भी नहीं कर सकते हैं, ना हम उसे देख सकते हैं, but sure you can name it. क्या है वो? वो हवा होता है, ना उसे हम उसे देख सकते हैं, ना उसे हम टच कर सकते हैं। देखो यहाँ पे ये पिक्चर देखो, बच्चों ने क्या किया है, बलून को ब्लो कर रहे हैं। वो क्या जमा कर रहे हैं बल-, बलून के अंदर? वो हवा। हवा सब अंदर डालने से ही बलून उगता है। There is air all around us. हम सबसे अराउंड करके क्या है, एयर है। Through we can feel it, हम उसे सिर्फ फील कर सकते हैं, यहाँ पे हवा है करके। We can not see it, हम उसे देख नहीं सकते हैं। Air does not have colour, air को कलर नहीं होता है, उसकी कलर जैसे बोल नहीं सकता है वो पिंक कलर में होता है, व्हाइट कलर में नहीं, हम कुछ भी नहीं बोल सकते, हम उसे देख भी नहीं सकते हैं, ना उसकी स्मेल होती है, ना उसकी कुछ टेस्ट होती है। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग्स, हमें जिंदा रहने के लिए हवा की बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे हम अब सबको पता है, हम हमारी नाक से ही हम ब्रीथ करते हैं, एक नाक से हम ब्रीथ करते हैं और एक और एक नाक से हम ब्रीथ आउट करते हैं। यहाँ पे उसे क्या कहते हैं, इनहेल। इनहेल मतलब वी ब्रीद इन करते हैं, एयर को अंदर लेते हैं, उसे कहते हैं इनहेल। और एक्सहेल मतलब बाहर छोड़ना, और एक नाक से हम उसे बाहर भी छोड़ते हैं, उसे कहते हैं एक्सहेल। तो inhale and exhale are together called as breathing. हम हवा को अंदर भी लेते हैं और बाहर भी छोड़ते हैं, उसे क्या कहते हैं, breathing. We can breathe continuously, that is called respiration. हम ब्रीदिंग कंटिन्यूसली करते हैं, विदाउट ब्रीदिंग हम लिव नहीं कर सकते, हम जिंदा नहीं रह सकते हैं, ब्रीदिंग करने से ही हम जिंदा रहते हैं। Okay, can you tell when a man is sleeping quietly, why do we see his chest going up and down? जब हम सोते समय आपने देखा होगा हमारे पेट या ऊपर जाता है और नीचे आता है, ऊपर जाता है नीचे आता है, इसके मतलब क्या है, हम सोते समय भी हम ब्रीथ करते हैं, हम हवा को अंदर लेते हैं और बाहर भी छोड़ते हैं। इनहेल एक्सहेल हम सोते समय भी करते हैं। हम वाई डू वी ब्रीथ, हम ब्रीथ क्यों करते हैं? We need a body to function properly, we need air for that purpose. हमारी बॉडी के अंदर जो भी खून या हार्ट सब सही से फंक्शन करने के लिए हमें किसकी बहुत इंपॉर्टेंट है, हवा की बहुत ही इंपॉर्टेंट है। We need air for that purpose. When we breathe in, जब हम हवा को अंदर लेते हैं, ब्रीथ करते हैं, we take air into our body, हम हवा को हमारी बॉडी के अंदर लेते हैं। Air makes us feel fresh and lively. वो क्या करता है, हमें हमारी बॉडी को बहुत ही फ्रेश फील कर, करवाता है।
Air is necessary for our body to get the to get the vigour we need to work properly. मतलब हमारे एनर्जी, हमें बहुत एनर्जी चाहिए राइट, काम करने के लिए। वो सब कहाँ से मिलता है? जब हम हवा को अंदर लेते हैं, हमारी बॉडी फ्रेश हो जाता है और हमें नया एनर्जी भी मिलता है। Like us all other living things also need a है। जैसे हमें हवा की बहुत ज़रूरत है, वैसे ही एनिमल्स का भी है। If we look carefully we can see a dog chest also going up and down. जैसे हम देखते हैं कि कुत्ता, एनिमल्स, कुत्ता को भी बहुत इंपॉर्टेंट है। उस जब वो सोता रहता है, अब देखो उसके भी पेट ऊपर नीचे जाता है, तो वो भी ब्रीद इन ब्रीद आउट करता है। It tells us that animals also breathe. Animals भी ब्रीथ करते हैं। Do you know fish live in water? It makes one wonder how they get the air to breathe. जैसे आपको पता है फिश कहाँ पे रहता है? पानी के अंदर। पर आपको पता है वो कैसा ब्रीथ करता है? पर वो भी ब्रीथ करता है, उसे वो भी सांस लेता है। But fish are able to use the air that is dissolved in in water. जो पानी के अंदर डिसॉल्व हुआ हवा रहता है, वो उसे इस्तेमाल करके वो हवा लेता है, वो ब्रीथ करता है। Some people keep fish in a glass fish tank. It is called as a aquarium. It also full of water. हम घर पे फिश को भी पालते हैं और किसके अंदर रख के? फिश टैंक के अंदर। और बच्चों आपको पता है एक्वेरियम क्या होता है? एक्वेरियम जहाँ पे बड़े-बड़े टैंक में फिश, सभी तरह की फिश लाइक शार्क, टॉर्टाइस, सब एनिमल्स जो पानी के अंदर रहता है वो सब पाला जाता है, वो उसे कहते हैं एक्वेरियम। तो फिश क्या करता है, जो पानी में हेयर डिसॉल्व होता है वही एयर को वो यूज करता है ब्रीथ करने के लिए। As the result the amount of air dissolve in the water in the water can get reduced. जैसे मैंने बताया था कि फिश को हवा कहाँ से मिलती है? पानी से। जैसे ही पानी में हवा खत्म हो जाती है, रिड्यूस हो जाती है, द फिश वुड डाई। वो क्या हो जाता है? मच्छी सब मर जाएंगे। Therefore more air is continuously added to the water. तो एक्वेरियम में क्या किया जाता है, आपको पता है वो मोटर लगा के जाता है, उसमें से ऑक्सीजन जहाँ से हवा आती है उससे हवा भरी जाती है वाटर में, तो it would help the fish to breathe. वो मच्छी को बहुत ही मदद करता है और सांस लेने के लिए। Try this. Take a glass more than half of clean water. Take a small piece of newspaper sheet, roll it into a make a straw about 10 centimeter long. Dip one end of the straw into the water. Through the other end, blow it into with a mouth.
What you can see. ये एक्सपेरिमेंट यहाँ पे बता गया है। जैसे हम जूस पीते हैं कभी के बाद क्या करते हैं, वो स्ट्रॉ को अंदर से ब्लो करते हैं, राइट? हवा अंदर ही हम ब्लो करते हैं, वो उसमें से क्या आता है, उसमें से बबल्स आता है बाहर, ओवरफ्लो होती है वो पानी या जूस, वो जो भी है ओवरफ्लो होती है। वही एक्सपेरिमेंट यहाँ पे बता गया है। और बच्चों आज हमने क्या पढ़ा था? We have learned there are air everywhere. हवा सभी जगह पे होती है हमारे surrounding. We can not see it with our eyes. हम वो हमारे आँख से देख नहीं सकते हैं, वो इनविजिबल है। Air does not have colour, smell और टेस्ट। हवा को क्या नहीं होता है? कलर, स्मेल और टेस्ट नहीं होता है। Living things need air for respiration. हमारे जीने के लिए, हमें जिंदा रहने के लिए क्या चाहिए? हवा की बहुत ही ज़रूरत है। In breathe in breathe out के लिए उसे कहते हैं respiration. I hope you have understood this lesson. Thank you.